अब बात कर लेते हैं चेन्नई सुपर किंग्स की हार के पांच कारण, वो पांच कारण जिसकी वजह से चेन्नई की टीम को हार का सामना करना पड़ा। पहला कारण, पावर प्ले में बल्लेबाजी के दौरान उसका सही इस्तेमाल ना करना। चेन्नईsuperkings की टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए पावर प्ले में जब छह ओवर में अड़तालीस रन बनाए, वही उसकी हार का कारण बना। हैदराबाद की पिच पर छह ओवर में अड़तालीस रन, और वो भी तब जब आपने सिर्फ एक विकेट खोया हो, ये एक हार का कारण रहा, क्योंकि हैदराबाद की टीम की जब बल्लेबाजी आई तो हैदराबाद के बल्लेबाजों ने छह ओवर में अठहत्तर रन बना दिए थे और उनका भी एक विकेट जो था वो आउट हुआ था। तो पावर प्ले में दोनों टीमों के बीच तीस रन का अंतर देखने को मिला और टी ट्वेंटी मैच में ये अंतर बहुत बड़ा होता है जिसे आसानी से फिल नहीं किया जा सकता। तो ये पहला कारण था चेन्नईsuperkings की टीम का हार का। दूसरा कारण रहा किसी भी बल्लेबाज द्वारा chennaisuperkings के कोई बड़ी पारी नहीं खेली। अगर आप एक बार स्कोर बोर्ड पर नजर मारेंगे chennaisuperkings के, तो सभी बल्लेबाजों को शुरुआत मिली, सभी बल्लेबाजों ने अपनी गेंदें ली, सेट हुए, लेकिन उस पारी को जब बड़ा कन्वर्ट करना था ऐसे मौकों पर सभी खिलाड़ी जो थे वो आउट होते रहे। इसके अलावा उन बल्लेबाजों का स्ट्राइक रेट भी जो था वो कुछ खास नहीं था। सिर्फ शिवम दुबे को छोड़ दें तो बाकी बल्लेबाजों का स्ट्राइक रेट एक सौ तीस, एक सौ बत्तीस, एक सौ तैंतीस के आसपास ही था। ये भी एक हार का प्रमुख कारण रहा chennaisuperkings का। तीसरा कारण, मोइन अली, महेंद्र सिंह धोनी से पहले रविंद्र जडेजा को बैटिंग करने के लिए भेजना। आपको पिछला मैच याद होगा chennaisuperkings की टीम का जो दिल्ली के खिलाफ खेला गया, उस मैच में रविंद्र जडेजा से बल्लेबाजी में शॉट नहीं लग रहे थे और महेंद्र सिंह धोनी उन्हें स्ट्राइक भी नहीं देते और खुद अंत में आकर हिटिंग करते हैं। लेकिन इस मैच में ऐसा उम्मीद थी कि रविंद्र जडेजा को शायद पीछे रखा जाएगा, लेकिन उन पर जो है टीम मैनेजमेंट एक बार भरोसा जताती है और उनको नंबर पांच पर भेज देती है। अभी टीम में जो थे मोइन अली का आना बाकी था, महेंद्र सिंह धोनी का आना बाकी था और समीर रिजवी का भी आना बाकी था, लेकिन टीम ने जो था नंबर पांच पर रविंद्र जडेजा को भेज दिया था और रविंद्र जडेजा इस बार भी जो है उम्मीदों पर खरे नहीं उतर पाए। रविंद्र जडेजा ने जो है तेईस गेंदों का सामना करते हुए इकतीस रन बनाए और इस दौरान उनका स्ट्राइक रेट एक सौ चौंतीस दशमलव सात आठ का रहा। एक ऐसा मैदान जिस पर आपको दो सौ दो सौ का स्ट्राइक रेट देखने को मिल गया था पिछले मैच में, उस मैच में नंबर पांच का बल्लेबाज आकर एक सौ चौंतीस की स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी करे तो कहीं ना कहीं chennaisuperkings की टीम ने वो मोमेंटम खो दिया जो उसे डेथ ओवर में मिलना चाहिए था। तो शायद एक यही कारण रहा, तीसरा कारण रहा उनकी हार का।
चौथा कारण रहा चेन्नई सुपरकिंग्स की हार का, जो था उनकी गेंदबाजी के दौरान ट्रेविस हेड का कैच छोड़ना। दूसरी ही गेंद होती है दीपक चहर की और ट्रेविस हेड जो है वो शॉट लगाने जाते हैं और उनकी गेंद जो है स्लिप में एज लगकर चली जाती है। मोइन अली वहां पर खड़े होते हैं और मोइन अली उस कैच को छोड़ देते हैं और यहीं से जो था आ, उनकी हार का एक कारण बन गया, क्योंकि ट्रेविस हेड इसके बाद तीस बत्तीस रन की एक पारी खेलते हैं और टीम को ऐसी स्थिति पर पहुंचा देते हैं जहां पर हैदराबाद की टीम की हार जो होती है वो नामुमकिन नजर आ रही होती है। अगर पहले ही ओवर में चेन्नई सुपरकिंग्स विकेट लेने में कामयाब हो जाती ट्रेविस हेड का, तो हो सकता था कि कहीं ना कहीं हैदराबाद की टीम पर एक दबाव आ जाता और उस दबाव में जो है हैदराबाद की टीम बिखर सकती थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। तो एक ये भी कारण रहा चेन्नई सुपरकिंग्स की हार का। पांचवा और शायद सबसे महत्वपूर्ण कारण रहा वो था मुस्तफिजुर रहमान की कमी। मुस्तफिजुर रहमान इस मैच में उपलब्ध नहीं थे, उनकी जगह जो था मुकेश चौधरी को टीम में लाया गया। मुस्तफिजुर रहमान आपको बता दूं कि कितने इंपॉर्टेंट बॉलर बन चुके हैं चेन्नई सुपर किंग्स के लिए। इस वक्त पर्पल कैप की रेस पे नंबर दो पर हैं, उनकी भी सात विकेटें हैं, लेकिन इकोनॉमी के कारण जो है वो मोहित शर्मा से वो नीचे हैं। तो इतना इंपॉर्टेंट जो थे वो एस्पेक्ट थे चेन्नई सुपर किंग्स की, वो इस ये मैच नहीं खेले थे, उनकी जगह मुकेश चौधरी को खिलाया जाता है। दूसरा ओवर डालने आते हैं और दूसरे ओवर में जो है वो सत्ताईस रन लुटा देते हैं और 160 रन का जहां पर मैच हो, एक ओवर में 30 रन के करीब मैच आ जाए, उस मैच में किसी भी गेंदबाजी टीम के लिए वापसी करना नामुमकिन सा हो जाता है। और शायद एक ये भी पांचवां और आखिरी कारण रहा चेन्नई सुपर किंग्स की हार का।